Hello friends, good morning, welcome to my Vimlesh Puja channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आई होप आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और हम बच्चे सब बिल्कुल स्वस्थ हैं और मस्त हैं। तो देख सकते हैं आप लोग ढोलक वगैरह हमारे घर में बज रहे हैं। तो आज हम गाने वाले हैं गाना, तो आप लोग सुनिएगा हमारा गाना और अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा गाने का, गाने को, और जो है चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, कल की वीडियो में आप लोगों को दिखाया था कि राशन लेकर आए हैं हस्बैंड रात को। तो रात को मैंने नहीं रखा था, डिब्बे में नहीं भरा था, क्योंकि थोड़ा सा क्लीनिंग मतलब साफ़ सफाई करके मुझे डब्बे में भरना था। तो सारे डिब्बों को तो साफ़ कर लिया था ऊपर से, क्योंकि थोड़ा थोड़ा डस्ट हो जाता है डब्बों में। तो अब इसमें सारे दाल वगैरह मैं डाल दूँगी, तो सारे को भरूँगी। और हम बच्चे सारे में मिलकर जो है काम कर रहे हैं और बस सारों को डाल दूँगी। और मुझे थोड़ी सी किचन की भी क्लीनिंग करनी थी हल्की फुल्की, क्योंकि ऊपर जो डिब्बे वगैरह रखे होते हैं ना, तो जब कोई साथ में होता तभी मैं सफाइयाँ करती हूँ, क्योंकि मुझे ऊपर चढ़ के करना पड़ता है तो गिरने का भी थोड़ा सा डर होता है, इसलिए मैं अकेले में बहुत ही कम क्लीनिंग करती हूँ, किचन की ज़्यादा क्लीनिंग नहीं करती हूँ। तो बस आज बच्चों की छुट्टी है, क्योंकि जो है सोडल बाबा का मेला था और तीन दिन की बच्चों की छुट्टी है, तो इसीलिए घर पे हैं। और आज तो बस मस्ती के साथ साथ जो है मेरा सर भी दर्द होगा, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा शरारतें करते हैं। तो बस इनको काम पे लगा दिया, मैंने कहा चलो साथ में काम करते हैं और मस्ती भी कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो भी पहली बार वीडियो को देख रहा है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचती रहे। तो ठीक है फ्रेंड्स, और आप लोग जो है ना वीडियो को बहुत सारा प्यार दे रहे हो, बहुत ज़्यादा मुझे खुशी मिल रही है आप लोग वीडियो को प्यार देते हो और पसंद करते हो मेरी वीडियो को देखना, तो उसके लिए दिल से धन्यवाद। तो बहुत ही अच्छा लगता है जब मेरी वीडियो को कोई पसंद कर रहा है। तो ये इतना सब कुछ जो है यहाँ तक पहुँचना मेरे बस का नहीं है, लेकिन आप लोगों ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, तो ज़ाहिर सा है कि आप लोग मुझे इतना पसंद करते हो तो काफ़ी आगे तक मुझे लेकर भी जाओगे। मुझे यकीन है, विश्वास है आप लोगों के ऊपर कि मुझे बहुत आगे तक आप लोग लेके जाओगे। तो बहुत खुशी मिलती है जब मुझे जो है यहाँ तक मैं पहुँची हूँ। तो चलिए भगवान का अगर कृपा रही और आप सब दोस्तों की कृपा रही मुझ पर तो मैं ज़रूर आगे तक बढ़ूँगी। तो सारी चीज़ों से मैं टेंशन फ्री हो गई हूँ, बहुत ज़्यादा टेंशन होती थी लेकिन आजकल टेंशन सारा मैंने ख़त्म कर दिया है। जो है मैं कहा जो होगा देखा जाएगा, इतनी टेंशन लेके कोई फ़ायदा मिलने वाला है नहीं। और ऊपर से जो है अपना ही ख़राब होता है अगर टेंशन ज़्यादा लो तो इसलिए मैं टेंशन मुफ़्त हो रखी हूँ। आजकल जो है चाहे सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े या फिर व्यूज़ आए ना आए, लेकिन जितने लोग भी मैं जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं, मेरे व्यूवर्स हैं तो उन लोगों का प्यार और सपोर्ट मुझे मिल रहा है तो वो लोग भी मुझे जो है आगे तक ले ही जाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, डिब्बे में राशन वगैरह मैंने भर दिया है और जो है उसके बाद जो है हम दोनों यो यो हनी सिंह का गाना जो है डांस कर रहे हैं ऐसे बैठे बैठे तो हमारी मस्ती तो चलती रहती है ऐसे घर पे। हम माँ बेटी बहुत ही ज़्यादा मस्ती करते रहते हैं तो क्योंकि अच्छा लगता है। ऐसे चुपचाप बैठ के काम करने में मज़ा नहीं आता, जो मस्ती करने में मज़ा आता है। तो बस अभी घर का कोई भी काम मैंने नहीं किया, अभी सारा काम पड़ा हुआ है तो देख ही सकते हो आप लोग। तो ये बेटे से डिब्बे मंगा, डब्बा मंगवाया था तो वो लेकर आ गया है। और यहाँ पे फिर मैं ना बाल्टी में पानी मैंने रखा हुआ है तो थोड़ा सा कपड़ा गीला करके ऊपर चढ़ के मैं सफ़ाई करूँगी। तो मैं कुछ ढूंढ रही थी ऊपर चढ़ने के लिए तो मैं स्टूल ढूंढ रही थी छोटा वाला, ताकि मैं स्लेब पे चढ़ सकूँ मतलब टेबल पे, ये टेबल है ना तो इस पर थोड़ा सा डर लगता है चढ़ने में। तो बस ऊपर चढ़ के मैं क्लीनिंग करूँगी और बेटी को बोलूँगी कपड़ा गीला कर कर के मुझे धो धो के देती रहेगी ऊपर। और वीडियो जो है बेटा बना रहा है और बेटी मेरी हेल्प करेगी। तो यहाँ पे कुछ बर्तन है, धोने के लिए रखा हुआ है, इसमें कुछ है नहीं, खाना वगैरह कुछ भी नहीं है, ये खाली बर्तन है, धोने के लिए से रखा है। नहीं तो सोचो कि यहाँ पे धूल मिट्टी खाने में पड़ रहा है तो ऐसा कुछ भी नहीं है, खाने पीने की चीज़ें यहाँ से हटा दिया था मैंने नीचे, क्योंकि डस्ट तो होता ही होता है। और यहाँ पे जो है गैस नीचे खाना बनता है तो ऊपर भी काफ़ी डस्ट हो जाता है तो उसको गीले कपड़े से मैं साफ़ कर दूँगी। और ये साफ़ हो जाता है, मैं बीच बीच में करती रहती हूँ तो साफ़ हो जाता है जल्दी से, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा डस्ट हो जाता है। तो मैं ज़्यादा डस्ट होने नहीं देती है क्योंकि मैं साफ़ कर देती हूँ। हाँ वीडियो में बहुत नहीं दिखा पाती हूँ कई बार, कोई वीडियो नहीं बना पाती हूँ तो नहीं दिखाती हूँ। आज मैंने सोचा चलो हम शेयर शेयर कर देते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ तो मुझे वीडियो में शेयर करना ही पड़ता है। तो आज मैं सोचा चलो इसको शेयर कर देती हूँ। तो ये घी का डब्बा है मेरा, इसमें घी ख़त्म हो गया, थोड़ा बहुत इसमें लगा तो मैं कहा इसको ले जा, धूप में रख देना, इसका घी निकल जाएगा सारा। तो इसको धो डालूँगी डब्बे को, और जो खाली शीशियाँ वगैरह हैं उसको भी निकाल लूँगी, क्योंकि मुझे उसमें कुछ ना कुछ रखना है। तो बीच में खाली हो गया था तो मैं ऊपर ही ऐसे रख दिया था उसको।
तो ये देखिए यहाँ पे भी सफ़ाई कर लूँगी और फिर सारे डब्बों को मैं अच्छे से लगा दूँगी। ऊपर तक तो डब्बे नहीं रखती हूँ, सिर्फ़ दो ही खाने में मैं डब्बे रखती हूँ, क्योंकि इतना ऊपर मैं फिर पहुँचूँगी नहीं, मुझे टेबल पे चढ़ना पड़ेगा। तो टेबल पे चढ़ के मैं रोज़ रोज़ तो सामान को निकाल नहीं सकती, तो इसलिए सिर्फ़ दो ही खाने में मैं सामान रखती हूँ। और ये सब जो लकड़ी का मैंने अलमारी बनाया है, मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है। आप लोगों को कई बार मैं वीडियो में बता चुकी हूँ, तो आप लोग भी सोचते हो कि हर बार बताती है, तो हाँ बता देती हूँ मैं कि ये मैंने अपने हाथों से बनाया है और मुझे बहुत ही प्यारा है ये, क्योंकि इसे मैंने अपने हाथों से बनाया है, किसी से बनवाया नहीं। और मैं बाहर बनवाने के लिए गई थी तो इसका मुझसे जो है पंद्रह सौ रुपये मांग रहे थे ऐसी अलमारी बनाने के लिए कि पंद्रह सौ रुपये लगेंगे, आपका बन जाएगा। तो मैं कहा नहीं रहने दो, मेरे पास लकड़ी फट्टे वगैरह पड़े हैं, प्लाई वगैरह है, मैं खुद ही बना लूँगी, इतना पैसा क्यों देना है किसी को। तो ये मैं और मेरे हस्बैंड मिलके अपने हाथों से ही तैयार किया था। तो बस, और वो भी कुछ खास नहीं बना के देने वाले थे मुझे, बस ऐसे सिंपल सा दिखाया था डेमो, बस ऐसे ही बना के देने वाले थे। तो मैं कहा इसे तो मैं खुद ही बना लूँगी। तो तो फट्टे वगैरह मेरे पास प्लाई वगैरह सारा कुछ था ही, तो मैंने अपने हाथों से बना लिया था। तो शू रैक और ये भी बनाया था, दोनों ही बनाया था। बस मेरे डिब्बे वगैरह जो है सारे कांच के लग गए हैं और मेरी सारी कांच की बरनी है, प्लास्टिक की दो ही चार है, बाकी सारी कांच की है, छोटी से लेके बड़ी तक की कांच की बरनी है। एक जब एक समय था जब मुझे कांच की बर्नियों का कुछ ज़्यादा ही शौक़ लग गया था, तो मैंने सारी बर्नियाँ कांच की इकट्ठी करनी शुरू कर दिया था। तो सारी कांच की है मेरे पास। तो उसके बाद आ गई हूँ मैं यहाँ पे चावल डालने के लिए। तो ये तीस किलो की बोरी है चावल की। तो ये मेरा एक महीने का नहीं, ये दो तीन महीने मेरा चल जाएगा, क्योंकि चावल घर में ज़्यादा खाते हैं इसलिए दो तीन ही महीने चलते हैं, ज़्यादा नहीं चल पाता है। तो दो टाइम चावल, कई बार दो टाइम बन जाता है, कई बार एक ही बनता है। तो गर्मियों में ज़्यादा चावल लगते हैं, सर्दियों में तो फिर भी बहुत कम ही चावल लगता है, तो गर्मियों में ज़्यादा लग जाता है। तो ये, ये दो तीन महीने मेरा चावल चल जाएगा चल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का व्लॉग बस यहीं तक था। और आप लोगों को अगर मेरा किसी भी रीजन से व्लॉग पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। आप लोग लाइक नहीं करते, भूल जाते हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, कल फिर मिलेंगे न्यू।